आप सभी का मैं स्वागत करता हूं दोस्तों। काफ़ी दिन से बहुत सारे विद्यार्थी बार बार डिमांड कर रहे थे कि सर आप भारतीय समाजशास्त्री विचारकों के बारे में भी क्लास बनाइए, तो उसी कड़ी में आज हम मिस्टर जी एस Ghurye साहब के बारे में चर्चा करेंगे। और मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जी एस Ghurye को भारतीय समाजशास्त्र का पिता माना जाता है। अब साथियों, उससे पहले समाजशास्त्र किस तरीके से भारत में आया, कौन-कौन सी घटनाएं प्रमुख मानी जाती हैं, उनके बारे में हम ब्रीफ में अध्ययन कर लेते हैं। सबसे पहली बात तो आप ये समझ लीजिए कि 20वीं सदी में भारत के अंतर्गत समाजशास्त्र की शुरुआत हो गई थी, यानी 1914 से 1947 तक का जो समय था उसे हम औपचारिक प्रतिस्थापन युग के नाम से जानते हैं। औपचारिक प्रतिस्थापन युग क्या होता है? क्योंकि इस समय अवधि के अंतर्गत सबसे ज्यादा समाजशास्त्र ने खुद को विकसित किया था। और फिर साथियों, एक प्रश्न ये भी बनता है कि सबसे पहले 1914 में बंबई विश्वविद्यालय के अंतर्गत यूजी लेवल पर समाजशास्त्र का अध्ययन एवं अध्यापन प्रारंभ हो गया था। अब धीरे-धीरे इस विषय की पॉपुलैरिटी बढ़ती गई और फाइनली 1919 में समाजशास्त्र का एक पृथक विभाग बना दिया और साथियों इसके एचओडी बन गए थे पैट्रिक गिडेंस। अब साहब स्वदेशी अपनाओ, लोग डिमांड करने लग गए कि जब हमारे देश में इतने काबिल व्यक्ति हैं तो हमें किसी बाहर, बाहर का जो व्यक्ति है उस पर क्या विश्वास करना। तो पैट्रिक गिडेंस को हटा दिया और फाइनली 1924 में मिस्टर Ghurye साहब बंबई विश्वविद्यालय में समाजशास्त्र के एचओडी बन गए। अब प्रश्न दो तरीके से बनकर तैयार होता है, लॉजिक को समझना। अगर प्रश्न यूं पूछ लेता है कि भारत में समाजशास्त्र का पिता कौन है, तो साथियों भारत में समाजशास्त्र का पिता तो हो जाता है मिस्टर पैट्रिक गिडेंस। और अगर प्रश्न ये पूछ लिया जाता है कि भारतीय समाजशास्त्र का पिता कौन है, तो वो हो जाता है जी एस Ghurye. दोनों तरीके से प्रश्न बन सकता है कि भारत में तो समाजशास्त्र का पिता पैट्रिक गिडेंस और भारतीय समाजशास्त्र का पिता जी एस Ghurye. साथियों, जिसके बाद में कलकत्ता विश्वविद्यालय में 1917 में समाजशास्त्र प्रारंभ हो गया, जिसका अध्ययन एवं अध्यापन प्रोफेसर विजेंद्रनाथ शील के प्रयासों से ही संभव हुआ था। जिसके बाद में 1921 में लखनऊ विश्वविद्यालय, जिसमें सबसे ज्यादा योगदान मिस्टर राधा कमल मुखर्जी का था। जिसके बाद में 1923 में मैसूर एवं आंध्र विश्वविद्यालय, जिसके बाद में उन्नीस सौ उनतालीस में पूना विश्वविद्यालय, और यूं कह सकते हैं कि उन्नीस तक भारत के लगभग जितने भी प्रमुख विश्वविद्यालय हैं उनमें समाजशास्त्र का अध्ययन एवं अध्यापन प्रारंभ हो गया। अब देखिए मेन क्लास की तरफ हम प्रस्थान करते हैं। साथियों, महान समाजशास्त्री यानी भारत में समाजशास्त्र का जनक, जो स्थान संपूर्ण विश्व में ऑगस्ट काम्टे साहब का है, वही स्थान हमारे भारत में मिस्टर जी एस घुरिये का है। साथियों, इनका जन्म हुआ था अठारह सौ तिरानवे में और इनकी मृत्यु हो गई थी उन्नीस सौ तिरासी में। मैं आपसे बार-बार कहता आया हूं कि जन्म की तारीख, मृत्यु की तारीख, इनसे संबंधित जो वर्ष है वो नहीं पूछे जाते। यहाँ तक कि किस समाजशास्त्री का जन्म कौन से शहर में हुआ था वो भी आपसे नहीं पूछा जाता। जैसे काम्टे का जन्म फ्रांस में हुआ था तो फ्रांस ही पूछा जाएगा, दुर्खिम का फ्रांस में हुआ था तो फ्रांस ही पूछा जाएगा, स्पेंसर का इंग्लैंड में हुआ था, कार्ल मार्क्स और वेबर का जर्मनी में हुआ था। तो अगर आपके नगर विशेष याद रहते हैं तो ठीक है, अगर याद नहीं भी रहते हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं है। अब साथियों यहां पर देखना, इनका जन्म हुआ था महाराष्ट्र के मालवन गांव में और बेसिकली ये ब्राह्मण परिवार से संबंध रखते हैं। थोड़ा सा मैं यहां पर लीक से हटकर कहना चाहता हूं कि इन्होंने जो भी पूरा स्टडी किया है उसमें साथियों जो ब्राह्मणवादी सोच है वो स्पष्ट दिखाई देती है। अब ब्राह्मणवादी सोच का मतलब किसी जाति विशेष से मत लगाना आप। ब्राह्मणवादी सोच का मतलब होता है कि इन्होंने स्वदेशी अध्ययन पर सबसे ज्यादा बल दिया था, यानी जो इंडोलॉजी प्रोस्पेक्ट है जिसे हम भारत विद्या उपागम के नाम से जानते हैं, साथियों इसने उसको बढ़ाने में अपना प्रमुख योगदान दिया। तो यहां पर यह समझ जाना चाहिए आपको कि इनका जन्म महाराष्ट्र के मालवन गांव के ब्राह्मण परिवार में हुआ था और उन्नीस सौ उन्नीस में बंबई विश्वविद्यालय में मिस्टर पैट्रिक गिडिंस की अध्यक्षता में समाजशास्त्र विभाग की स्थापना हुई, ठीक है, और जिसके बाद में उन्नीस सौ चौबीस में मिस्टर घुरिये को उसका एचओडी बना दिया गया। इसीलिए मिस्टर घुरिये को भारतीय समाजशास्त्र के पिता के नाम से जाना जाता है। अभी मैं फिर रिपीट करूंगा, भारत में तो समाजशास्त्र का पिता पैट्रिक गिडिंस और भारतीय समाजशास्त्र का पिता मिस्टर जी एस घुरिये। साथियों प्रश्न यह भी बनता है कि इंडियन सोशियोलॉजिकल सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी? 1952 में, और ये कहां पर हुई थी? बंबई में हुई थी। और भारत में समाजशास्त्र का ये प्रथम संगठन था। ध्यान रखना, समाजशास्त्र के प्रचार एवं प्रसार के लिए अगर कोई संस्था बनी थी, कोई संगठन बना था, कोई ऑर्गेनाइजेशन बना था, तो साथियों उसका नाम था इंडियन सोशियोलॉजिकल सोसाइटी, और जिसकी स्थापना कब हुई थी? 1952 में हुई थी। और साथियों इंडियन सोशियोलॉजिकल सोसाइटी के अगर कोई प्रमुख व्यक्ति थे यानी एचओडी थे, तो वो भी कौन थे? Mister G S Ghurye. Indian sociological society एक साथियों पत्रिका का पब्लिकेशन करती थी और उस पत्रिका यानी मैगजीन का नाम था सोशलॉजिकल बुलेटिन, और उस मैगजीन के प्रधान संपादक भी कौन थे? मिस्टर जी एस Ghurye साहब थे। आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, अगर मैं यहाँ पर नेट जे आर एफ की चर्चा करता हूँ, ठीक है, जिसके बाद में मैं यहाँ पर मान लीजिए प्री पी एच डी की चर्चा करता हूँ, या मैं यूपीएससी किसी का आईएएस या पीसीएस में ऑप्शनल सब्जेक्ट समाजशास्त्र है तो उसकी भी मैं बात करता हूं। मतलब भारतवर्ष में समाजशास्त्र के जितने भी कंपटीशन होते हैं ना, सबके लिए हमारी यह क्लासेज रामबाण है। इसलिए बार बार आप ये ना पूछा करें कि क्या आप ये नेट के लिए ठीक है क्या पीजीटी के लिए। देखिए मैं जीरो से स्टार्ट करता हूं और साथियों शीर्ष तक जाता हूं, क्लियर। फिर देखिए मिस्टर जी एस Ghurye ने शेक्सपियर से लेकर साधु संतों पर कला, नृत्य, वेशभूषा, उनके वास्तुशास्त्र, लोक देवी देवताओं, सेक्स तथा विवाह से लेकर प्रजाति जैसे अनेक विषयों पर लिखा है। आपके अध्ययनों में अधिकांश यह क्यों हुआ, यह क्या है, यह कैसे हुआ, इस तरीके के प्रश्नों की विवेचना ज्यादा दिखाई देती है। इंपॉर्टेंट प्रश्न ये बनता है कि इनका जो प्रस्पेक्ट था वो प्रसारवादी परिप्रेक्ष्य के नाम से जाना जाता है और इन्होंने भारत विद्या उपागम यानी इंडोलॉजी का क्या किया था, प्रयोग किया था। कुल मिलाकर साथियों ये जो भारतीय स्टडी है, चाहे हम वैदिक की चर्चा करें, चाहे हम साहित्य की चर्चा करें, चाहे हम ग्रंथों की चर्चा करें, चाहे हम गुरुकुलों की चर्चा करें, मतलब संपूर्ण इनका जो अध्ययन का क्षेत्र था उसमें इन्होंने भारतीय संस्कृति को आगे बढ़ाने का काम किया। और ध्यान रखना, राजस्थान लोक सेवा आयोग आरपीएससी असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा जो अक्टूबर 2021 में हुई थी, उसमें साथियों यह प्रश्न पूछा गया था। प्रश्न ऐसे पूछते हैं कि जैसे सूची फर्स्ट बना देते हैं, एक तरफ राइट साइड में आपका सूची फर्स्ट बना दिया, ठीक है, जिसके बाद में यहाँ पर सूची सेकंड बना दिया और पूछ लिया जाता है कि सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलान कीजिए। तो प्रश्न पूछा गया है कि इंडोलॉजी के समर्थक कौन थे, तो मिस्टर जी एस Ghurye साहब है ना, वो इंडोलॉजी के समर्थक है, ठीक है। और साथियों इंडोलॉजी के जी एस Ghurye ही साहब नहीं है, मैं बता भी देता हूं, बात चली है तो साथ साथ जो आपके राधा कमल मुखर्जी हैं वो भी साथियों इंडोलॉजिकल प्रोस्पेक्ट का क्या करते हैं, समर्थन करते हैं, राधा कमल मुखर्जी। जिसके बाद में इरावती कर्वे मैडम है ना, जो जी एस Ghurye साहब की स्टूडेंट थी, तो यहाँ पर इरावती मैडम भी इंडोलॉजी का समर्थन करती है।
जिसके बाद में ध्यान रखना लुई डूमा, लुई डूमा का आपने नाम सुना होगा। लुई डूमा भी इंडोलॉजी का समर्थन करते हैं, जिन्होंने जातीय संस्तरण पर बहुत कुछ लिखा है। और जिसके बाद में जी एस घुरिये साहब भी इंडोलॉजी के क्या करते हैं, समर्थक हैं। क्लियर। और फिर साथियों इंडोलॉजी के बाद में संरचनात्मक प्रकार्यात्मक आ जाता है, ठीक है, जिसके समर्थन कौन है, एम एन श्रीनिवास साहब हैं, संरचनात्मक प्रकार्यात्मक अध्ययन के। जिसके बाद में एस सी दुबे भी संरचनात्मक प्रकार्यवाद के क्या है, समर्थक हैं। प्रश्न ये भी पूछा गया है। जिसके बाद में श्रीनिवास, एस सी दुबे और फिर नाम आता है मैकिम मेरिट का। ये भी क्या है, संरचनात्मक प्रकार्यवाद के समर्थक हैं। अगर हम मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य की बात करते हैं कि मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य के समर्थक कौन है, तो ध्यान रखना एक तो डीपी मुखर्जी साहब, धुर्जटी प्रसाद जी, ये भी मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य के समर्थक हैं। जिसके बाद में ए आर देसाई साहब है ना, ए आर देसाई साहब भी मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य के समर्थक हैं। और जिसके बाद में रामकृष्ण मुखर्जी, देखिए उधर राधा कमल मुखर्जी था और ये है रामकृष्ण मुखर्जी, ये भी साथियों मार्क्सवादी परि-, परिप्रेक्ष्य के क्या है, समर्थक हैं। जिसके बाद में हम सिविलाइजेशन पर्सपेक्ट की चर्चा करते हैं, यानी सभ्यता मूलक परिप्रेक्ष्य की, तो ध्यान रखना मिस्टर एन के बोस है ना, वो सभ्यता मूलक परिप्रेक्ष्य के समर्थक हैं। क्लियर। और जिसके बाद में सुरजीत सिन्हा जी हैं, ये भी क्या है, सभ्यता मूलक परिप्रेक्ष्य के क्या है, समर्थक हैं। फिर साथियों मैं बता भी देता हूं। फिर जिसके बाद में सब अल्टरन आ जाता है, अधीनस्थ आ जाता है, जिसे हम दलित अध्ययन कहते हैं। तो देखिए अधीनस्थ के एक तो अंबेडकर साहब, अंबेडकर साहब है ना, वो भी दलित परिप्रेक्ष्य के समर्थक हैं। और जिसके बाद में रणजीत गुहा, वो भी साथियों यहाँ पर दलित परिप्रेक्ष्य के क्या हैं, समर्थक हैं। और एक आपने डेविड हार्डीमैन का नाम सुन रखा होगा, डेविड हार्डीमैन भी यहाँ पर दलित परिप्रेक्ष्य यानी सबाल्टर्न के क्या है, समर्थक हैं। एक साथियों टेक्सुअल और फील्ड व्यू आ जाता है। अगर टेक्सुअल की बात करता हूं तो इसमें इरावती मैडम का भी टेक्सुअल या फील्ड वर्क में नाम आता है, ठीक है। और एक आता है A M Shah, A M Shah, ये गुजरात से ताल्लुक रखते हैं, है ना। तो ये प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। जैसे सबसे पहले मैंने यहां पर लिख दिया कि राधा कमल मुखर्जी, इरावती, लुई डूमा और घुरिये। साथियों ये इंडोलॉजी के हैं, मैं लिख भी देता हूं I N D O L O G Y, ये इंडोलॉजी पर्सपेक्ट के हैं। जिसके बाद में श्रीनिवास, एस सी दुबे और मैकम मेरिट, ये संरचनात्मक प्रकार्यवादी है, ये हैं संरचनात्मक प्रकार्यवादी। ठीक है, आप ऐसे करना, इनको कागज में लिख लेना, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जिसके बाद में सभ्यता मूलक की हम चर्चा करते हैं तो सभ्यता मूलक में एन के बोस और सुरजीत सिन्हा, ये आपका हो गया सभ्यता मूलक, एन के बोस और सुरजीत सिन्हा जी आ जाएंगे। और मार्क्सवादी के आ जाते हैं आपके डीपी मुखर्जी, ए आर देसाई और रामकृष्ण, ये हैं भाई साहब आपके मार्क्सवादी प्रस्पेक्ट के। जिसके बाद में सबआल्टर्न यानी अधीनस्थ के कौन आ जाते हैं, अधीनस्थ के आपके अंबेडकर जी आ जाते हैं। और अगर हम क्षेत्रीय अध्ययन की चर्चा करते हैं, ग्रंथ या क्षेत्रीय अध्ययन, तो साथियों ग्रंथ एवं क्षेत्रीय अध्ययन यानी टेक्सुअल और फील्ड व्यू के आ जाते हैं इरावती मैडम और ए एम शाह। अब ध्यान रखना, ये जो मैंने आपको नीचे लिखे हैं ना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको एक बार याद कर लेना, इंडोलॉजी वाला याद कर लेना, जिसके बाद में संरचनात्मक प्रकार्यवादी याद कर लेना, जिसके बाद में मार्क्सवादी याद कर लेना, जिसके बाद में ग्रंथ और क्षेत्रीय याद कर लेना, सबाल्टर्न अधीनस्थ याद कर लेना, सिविलाइजेशन प्रोस्पेक्ट सभ्यतामूलक याद कर लेना। क्लियर? अब देखो साहब, एक बार इसको फिर रिमाइंडर कर दूं कि इनका जन्म हुआ था अठारह सौ तिरानवे में, मृत्यु हो गई थी उन्नीस सौ तिरासी में। ये ब्राह्मण परिवार से ताल्लुकात रखते हैं। उन्नीस सौ उन्नीस में बंबई विश्वविद्यालय में पैट्रिक गिडिंस की अध्यक्षता में समाजशास्त्र का विभाग बना था, जिसके बाद में उन्नीस सौ चौबीस में मिस्टर घुरिये को एचओडी बना दिया। इसीलिए मिस्टर घुरिये को भारतीय समाजशास्त्र के पिता के नाम से जाना जाता है। भारत में तो समाजशास्त्र का पिता पैट्रिक गिडिंस और भारतीय समाजशास्त्र का पिता G S Ghurye. Indian sociological society की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बावन में, और ये स्थापना कहाँ हुई थी? बंबई विश्वविद्यालय में। ठीक है, बंबई में ही हुई थी, मतलब विश्वविद्यालय कैंपस के आसपास ही। जिसके बाद में इंडियन सोशियोलॉजिकल सोसाइटी एक बुलेटिन निकालती थी, एक पत्रिका चलती थी, मैगजीन बोलते हैं जिसे, उसका नाम था सोशियोलॉजिकल बुलेटिन। उस सोशियोलॉजिकल बुलेटिन के भी प्रधान संपादक कौन थे? मिस्टर जी एस घुरिये साहब थे। और जी एस घुरिये साहब ने साथियों अपना प्रसारवादी परिप्रेक्ष्य को बढ़ावा दिया है, यानी इन्होंने भारतीय संस्कृति को, भारतीय सभ्यताओं को, नृत्य, वेशभूषा, वास्तुशास्त्र, देवी देवताओं इत्यादि को क्या किया है, बढ़ावा दिया है। इसीलिए इनके अध्ययन को भारत विद्या शास्त्र यानी इंडोलॉजी के नाम से जाना जाता है। फिर मैं कहूंगा ये जो मैंने नीचे लिखा है ना, इसको बोरिंग मत समझना। अगर आपने बोरिंग समझने की भूल कर दी ना तो आप अपना एक प्रश्न खो रहे हो। ये प्रश्न साथियों घुमा फिरा के नेट के सिलेबस में भी है, यूपीएससी आईएएस के सिलेबस में भी है, राजस्थान लोक सेवा आयोग में भी है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में भी है, हायर में, प्री पीएचडी में, सब में ये दे रखा है। और ये पूछ लिया जाता है कि कौन से विचारक किस प्रस्पेक्ट से संबंध रखते हैं। चलो साहब आगे की तरफ प्रस्थान करते हैं। और फिर साथियों देखना, यहां पर फिर लिखा है जीएस घुरिये ने जाति की उत्पत्ति का प्रजातीय सिद्धांत दिया था। ये प्रश्न जब जाति व्यवस्था के बारे में हम चर्चा करेंगे तो साथियों ये प्रश्न पूछा जा सकता है। और जाति व्यवस्था के बारे में मैंने एक वीडियो डाल भी रखा है, ठीक है, कि जाति व्यवस्था का प्रजातीय सिद्धांत किसने दिया था? मतलब जाति की उत्पत्ति है ना, वो प्रजाति से हुई है। तो साथियों जाति व्यवस्था का प्रजातीय सिद्धांत एक तो जीएस Ghurye साहब ने दिया था, है ना, फर्स्ट नंबर पर जीएस Ghurye साहब, सेकंड नंबर पर हर्बर्ट रीजले साहब आ जाते हैं और साथियों थर्ड नंबर पर आ जाता है डीएन मजूमदार। इन्होंने ब्राह्मणों की चतुरता का भी सिद्धांत दिया था। जीएस Ghurye ने कौन सा दिया था? ब्राह्मणों की चतुरता का। तो हम मेन प्रजातीय सिद्धांत की बात करते हैं तो प्रजातीय सिद्धांत में जीएस Ghurye आ गए, रीजले आ गए और डीएन मजूमदार आ गए। साथियों जीएस Ghurye साहब यूं कहता है कि आर्य और अनार्य, ध्यान रखना, जीएस Ghurye साहब यूं कहता है आर्य प्लस अनार्यों में जब संबंध बनता है तो उससे जाति व्यवस्था का जन्म होता है। और रीजले साहब यूं कहता है कि अनुलोम विवाह, अनुलोम विवाह होता है तो जाति व्यवस्था पनपती है। अब अनुलोम विवाह क्या होगा, ध्यान रखना, अनुलोम विवाह में लड़का तो है ना जो ऊंचे कुल का होगा, लड़का है जो ऊंचे कुल का होगा और जो लड़की है ना वो साथियों नीचे कुल की होगी। तो ये जो रीजले है ना ये अनुलोम विवाह का समर्थन करता है। तो इनके अनुसार ऊंचे कुल का लड़का तो कौन था? आर्य था। ध्यान रखना, लड़का तो क्या था? आर्य था। और साथियों लड़की क्या थी? अनार्य थी। लड़की क्या थी? अनार्य। तो जब आर्य और अनार्यों में विवाह होता है तो उससे जाति व्यवस्था का विकास होता है। और मजुमदार है ना वो भी यही कहता है कि आर्य तो क्या हो गया, ऊंचे कुल हो गया, और अनार्य क्या हो गए, द्रविड़ हो गए। यानी आर्य और द्रविड़ों में जब संबंध होगा, उनसे जब संतानें पैदा होगी तो उससे ही क्या होगा, जाति व्यवस्था का विकास होगा। समझना लॉजिक को। सारे जितने भी ये तीनों है ना, चाहे मैं यहाँ पर जीएस Ghurye साहब की चर्चा करता हूं या मैं रीजले की चर्चा करता हूं या डीएन मजूमदार की बात करता हूं, इन तीनों ने साथियों प्रजातीय सिद्धांत दिया है। यहां पर Ghurye तो यूं कहता है कि जब आर्य और अनार्य में संबंध स्थापित होगा, उनके बच्चे पैदा हो गए तो जाति व्यवस्था बन जाएगी। जिसके बाद में रीजले ने अनुलोम विवाह, यानी ऊंचे कुल का लड़का कौन, आर्य, नीचे कुल की लड़की कौन, अनार्य। और यहां पर ये मजुमदार यूं कहता है कि आर्य और द्रविड़ों में जो संबंध होगा उससे जाति व्यवस्था बनेगी। तो साथियों Ghurye ने जाति व्यवस्था के प्रजातीय सिद्धांत का समर्थन किया है और हिंदू जनसंख्या को शारीरिक विशेषताओं के आधार पर छह भागों में बांटा है। वेरी इंपॉर्टेंट, लिख लो इसको, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट करके इसको लिख लीजिए। यह प्रश्न पूछा जा सकता है कि जीएस Ghurye ने शारीरिक विशेषताओं के आधार पर जाति व्यवस्था या जनसंख्या को कितने भागों में बांटा है, तो छह भागों में। इन्होंने जाति की भी छह विशेषताएं बताई है और साथियों शरीर के आधार पर भी जाति को छह भागों में बांटा है। सबसे पहले ये इंडो आर्यन की बात करते हैं, ठीक है, जिसके बाद में पूर्व द्रविड़ की बात करते हैं, फिर द्रविड़ की बात करते हैं, फिर पश्चिम द्रविड़ की बात करते हैं, फिर मुंडा की बात करते हैं और फिर मंगोलियन की बात करते हैं। ये प्रश्न पूछा गया था एक बार नेट में।
ध्यान रखना, ये प्रश्न एक बार नेट में पूछा गया था कि इनमें से शारीरिक विशेषताओं के आधार पर जीएस घुरिये ने कौन सी जाति का समर्थन नहीं किया है। तो आपको क्या कर लेना है, इंडो आर्यन आए तो बिल्कुल किया है, पूर्व द्रविड़ आए तो किया है, द्रविड़ आए तो किया है, पश्चिम द्रविड़ आए तो किया है, मुंडा आए तो किया है और मंगोलियन आए तो किया है। यानी द्रविड़ द्रविड़ तीन हो गए, पूर्व द्रविड़, पश्चिम द्रविड़ और एक साधारण द्रविड़। द्रविड़ तीन हो गए, एक इंडो आर्यन हो गई, एक मुंडा हो गया और एक मंगोलियन हो गया। ठीक है, मुंडा मंगोलियन मैं मैं से एक याद कर लो, फिर पूर्व पश्चिम द्रविड़, सिंपल द्रविड़ और इंडो आर्यन। ठीक है, अब देखो साहब यहां पर फिर देखना, जाति के उद्भव के बारे, बारे में जीएस घुरिये ने कहा है कि जाति प्रणाली इंडो आर्यन संस्कृति के ब्राह्मणों का शिशु है। ये कहते हैं कि इंडो आर्यन संस्कृति से ही जाति व्यवस्था का क्या हुआ है, विकास हुआ है। और इंडो आर्यन संस्कृति के जो ब्राह्मण थे ना, वो साथियों ब्राह्मण क्या है, सबके बाप है। ब्राह्मण क्या है, सबके बाप है। क्योंकि मैंने स्टार्टिंग में आपसे कहा था कि ये एक ब्राह्मण थे और इनके अध्ययन, इनके विचार थे ना, उसमें साथियों इन्होंने जो ब्राह्मणवादी सोच है उसी को आगे बढ़ाने का काम किया है। देखिए, मैं तटस्थ और न्यूट्रल होकर आपको पढ़ाता हूं, आप ऐसा मत समझना कि मैं किसी जाति विशेष को टारगेट कर रहा हूं, मेरा ऐसा उद्देश्य नहीं है। ठीक है, यानी घुमा फिराकर मैं भी हो सकता है डायरेक्टली इनडायरेक्टली इसी के समानार्थी जाति व्यवस्था का हिस्सा हूं, लेकिन जो मैं पढ़ता हूं ना वही साथियों जो लिखा हुआ है वही आपके सामने प्रस्तुत करता हूं। तो ये स्टेटमेंट नहीं पूछा जाएगा, अगर पूछ भी लिया जाता है कि जाति प्रणाली इंडो आर्यन संस्कृति के ब्राह्मणों का क्या है, शिशु है। ये कौन कहते हैं, जीएस घुरिये कहते हैं। और जिनका पालन पोषण कहाँ हुआ था, गंगा के मैदान में, यानी गंगा जहां से बहती है ना, हिमालय से निकलती है और जहां पे खत्म होती है, उसके आसपास ही इंडो आर्यन संस्कृति सबसे ज्यादा विकसित हुई थी। अब ये प्रश्न भी बहुत बार पूछा जाता है कि जीएस घुरिये ने जाति व्यवस्था की छह विशेषताओं का जिक्र किया है। साथियों ये प्रश्न पूछा गया था Rajasthan administrative service, Rajasthan administrative service, जिसके बाद में नेट जेआरएफ की परीक्षा में प्रश्न पूछा है कि जीएस घुरिये ने जाति व्यवस्था की जो विशेषता बताई है इनमें से कौन सी नहीं है। ऐसे ऑप्शन दे दिए, मान लीजिए तीन इनमें से ऑप्शन दे दिए, चौथा अलग दे दिया। तो साथियों ये कहते हैं कि जाति व्यवस्था से समाज का खंडनात्मक विभाजन होता है, यानी जाति व्यवस्था है ना, उससे समाज है जो खंडों में क्या हो जाता है, विभक्त हो जाता है, कोई ऊंचा या कोई नीचा बन जाता है। जिसके बाद में साथियों संस्तरण पाया जाता है, संस्तरण में भी एक तरीके से हिरार्की होती है, ऊंच नीच की भावना होती है। जिसके बाद में कहते हैं कि जाति व्यवस्था से खान पान और सामाजिक व्यवहार पर प्रतिबंध होता है।
अब हालांकि आज तो न्यूट्रल हो गए, मैं तो न्यूट्रल हूं, देखिए मुझे तो कहीं पे भी खाना खिला दो, अगर साफ सफाई है तो मैं खा लेता हूं, मेरी नज़रों में कोई छोटा बड़ा नहीं है। लेकिन घुरिये यूं कहता है कि खान पान और सामाजिक व्यवहार पर प्रतिबंध कौन लगाता है? जाति व्यवस्था। साथियों जातियों की धार्मिक निर्योगिताएं तथा विशेषाधिकार का अभाव पाया जाता है। ये जो निर्योगिता है ना, ये योग्यता नहीं होती साथियों। निर्योगिता का मतलब होता है पाबंदी, यानी जाति व्यवस्था क्या करती है? धार्मिक पाबंदी लगाती है। जैसे ऐसा सुनने में भी आता है ना कि दलितों का मंदिरों में प्रवेश वर्जित है, तो दलितों के लिए वो जो प्रवेश वर्जित है ना, वो धार्मिक निर्योगिता हो जाती है तथा किसी स्पेशल जाति विशेष को एक स्पेशल अधिकार प्रोवाइड कौन करवाती है? जाति व्यवस्था। जिसके बाद में पांचवें नंबर पर यह कहते हैं कि जाति व्यवस्था से व्यवसाय के स्वतंत्र चुनाव का अभाव होता है। जैसे साथियों चार वर्ण बना रखे हैं, सबसे पहले ब्राह्मण वर्ण, फिर ब्राह्मण के बाद में क्षत्रिय वर्ण, क्षत्रिय के बाद में वैश्य वर्ण और वैश्य के बाद में शूद्र वर्ण। तो ब्राह्मणों का काम कौन सा होता है? जो पूजा पाठ का काम होता है वो ब्राह्मणों का होता है। क्षत्रिय का क्या होता है? डिफेंस, यानी जो रक्षा का काम होता है वो क्षत्रियों का होता है। वैश्यों का काम क्या होता है? व्यापार होता है, ठीक है। जिसके बाद में शूद्रों का क्या है? साफ सफाई है, मतलब ऐसा बना रखी है व्यवस्था, है ना। तो यहां पर यह कहते हैं कि मान लीजिए कोई शूद्र है जो ग्रंथ पढ़ना चाहे, पूजा पाठ करना चाहे तो मना कर रखा है। अगर मान लीजिए कोई ब्राह्मण क्षत्रिय रक्षा का काम करना चाहे तो उसके लिए भी निषेध है। तो कुछ तरीके की ये जो जाति व्यवस्था भी ऐसा ही है कि व्यक्ति मान लीजिए नीची जाति का है और वो हायर काम करना चाहे तो जाति व्यवस्था उसको रोक देती है। जिसके बाद में अंतरजातीय विवाह, यानी जाति व्यवस्था से ही एक जाति से जो दूसरी जाति में विवाह संबंध होता है ना, उस पर भी क्या लगती है? रोकथाम लगती है। आजकल तो खूब हो रहे हैं, हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी जीएस घुरिये की नजरों में ये मना है। एक बार मैं रिमाइंडर कर दूं, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न बनकर तैयार होता है कि जाति का प्रजातीय सिद्धांत किसने दिया था? जीएस घुरिये ने दिया था। जिसके बाद में हर्बर्ट रीजले ने दिया, मजूमदार ने दिया। जीएस घुरिये कहते हैं आर्य और अनार्यों में जो क्रॉस होता है, मतलब जो संबंध बनते हैं, उससे जो बच्चे पैदा होते हैं उससे जाति व्यवस्था बनी है। और जीएस घुरिये ने शरीर की छह विशेषताओं के आधार पर इन्हें छह भागों में डिवाइड किया है। सबसे पहले इंडो आर्यन, फिर पूर्व द्रविड़, फिर द्रविड़, फिर पश्चिम द्रविड़, फिर मुंडा और फिर मंगोलियन, ठीक है। और ये बात भी कहते हैं कि जो जाति व्यवस्था है इंडो आर्यन संस्कृति के ब्राह्मणों का शिशु है, जिसका पालन पोषण गंगा के मैदान पर हुआ था। और जाति व्यवस्था की छह विशेषताओं का जिक्र करते हैं कि जाति व्यवस्था से समाज खंडों में बढ़ती है, समाज में संस्तरण हिरार्की पाई जाती है, खान पान और सामाजिक व्यवहार में प्रतिबंध होता है, जातियों की धार्मिक निरोगिताएं विशेष अधिकार देती है, व्यवसाय के स्वतंत्र चुनाव का अभाव होता है और अंतरजातीय विवाह पर भी क्या होता है, प्रतिबंध होता है। फिर देखो साहब, अब यहां पर समझना, जीएस Ghurye साहब की एक पुस्तक थी जिसका नाम था the schedule tribe. पिछली परीक्षाओं में बहुत बार यह प्रश्न पूछा गया है कि the schedule tribe किसके द्वारा लिखी गई थी, जीएस Ghurye ने। अब साथियों इस पुस्तक में इसने जनजाति है ना उनको पिछड़े हिंदू कहकर संबोधित किया है। ये परीक्षा पीजीटी में भी पूछी गई था, पूछा गया था प्रश्न, और ये असिस्टेंट प्रोफेसर की जो परीक्षा हुई थी ना उसमें भी साथियों ये प्रश्न पूछा गया है, और मुझे खूब याद है नेट जेआरएफ sociology में भी ये प्रश्न पूछा गया है कि जनजातियों को पिछड़े हिंदू किसने कहा था। तो जनजातियों को पिछड़े हिंदू कहकर संबोधित किया था मिस्टर जीएस Ghurye ने। इन्होंने लिखा कि भारतीय संविधान समाज में इन जनजातियों को पिछड़ी जाति मानता है, न कि चिड़ियाघर की चिड़िया। आपने भारतीय समाज में इनके साथ एकीकरण पर जोर दिया था। अब साथियों कई बार क्या होता है कि जो पिछड़ी जाति है ना, चाहे हम जनजाति की चर्चा करें चाहे हम दलितों की चर्चा करें, तो कुछ लोग ऐसा सोच लेते हैं कि ये तो चिड़ियाघर में कैद चिड़िया के समान है, मतलब इन्हें क्या कैद किया जा सकता है। लेकिन जीएस Ghurye ऐसा नहीं मानते। वो कहते हैं कि इनका कम्युनिकेशन और हायर जातियों के साथ नहीं हो सका, ठीक है, कहीं ना कहीं संचार का अभाव था, संचार का अभाव है तो आज भी वो वही पुरानी संस्कृति का दोहन कर रही है, जिस वजह से ये अपने आप में एक कैद हो गई है। साथियों ये कैद नहीं हुई है, बल्कि ये क्या है, ये पिछड़ी जाति है। अगर इनका समाजीकरण होता, इनका आधुनिकीकरण होता तो ये आज मुख्य धारा में जुड़ जाती। इसीलिए इनको मुख्य धारा में जोड़ने के लिए जीएस Ghurye ने कहा है कि और हायर जातियों के साथ इनका एकीकरण होना बहुत जरूरी है। फिर समझना, भारतीय जनजातियों की समस्याओं के समाधान के रूप में वेरियर एल्विन ने नेशनल पार्क की नीति बनाई थी। साथियों वेरियर एल्विन ये कहते हैं कि हम एक तरीके का नेशनल पार्क बना देते हैं। हम क्या बना देते हैं, नेशनल पार्क। अब नेशनल पार्क का मतलब कोई बाग बगीचा नहीं होता है, नेशनल पार्क का मतलब कोई चिड़ियाघर नहीं होता है, नेशनल पार्क का मतलब कोई उद्यान नहीं होता है। वो कहते हैं नेशनल पार्क का मतलब एक ऐसा स्थान विशेष होगा जिसमें जनजातियों को विशेष सुविधाएं दी जाएगी, चाहे वो आर्थिक सुविधा है, चाहे राजनीतिक सुविधा है, चाहे वो सामाजिक सुविधाएं। लेकिन Ghurye ऐसा नहीं मानता है। Ghurye कहता है कि इनके लिए अलग कोई पार्क वार्क बनाने की जरूरत नहीं है, बल्कि हम क्या कर लेते हैं, इनको अपने में ही मिला लेते हैं। और साथियों ये कहते हैं ना कि इनको जब हम अपनों में मिलाएंगे तो यही इनकी नीति क्या कहलाती है, आत्मसात की नीति। बहुत भयंकर प्रश्न बनता है, ये बहुत खतरनाक हाई लेवल का प्रश्न बनता है कि जनजातियों को लेकर एकीकरण या आत्मसात की नीति का प्रस्ताव किसने दिया था, तो मिस्टर गोविंद सदाशिव Ghurye साहब ने दिया था। फिर देखो साहब आगे यहां पर पढ़ते हैं, जीएस Ghurye ने महाराष्ट्र की एक जनजाति कोली का अध्ययन किया था और साथियों इनकी पुस्तक थी जिसका नाम था महादेव कॉलिंस। महादेव कॉलिंस नामक पुस्तक में इन्होंने कोली जनजाति का बखान किया है और जो 1963 में पब्लिश हो गई थी। फिर देखो धर्म के समाजशास्त्र में इन्होंने धार्मिक विश्वास, कर्मकांड, संस्कार तथा भारतीय परंपरा में साधु सन्यासी की क्या भूमिका होती है, इस पर भी प्रकाश डाला था। इस संबंध में इनकी एक पुस्तक थी द इंडियन साधुज। साथियों ये जो द इंडियन साधुज थी ना, इसमें साधु की भूमिका भूमिका पर इन्होंने क्या किया, बहुत ज्यादा बल दिया। वो कहते हैं कि भारतीय संस्कृति को आगे बढ़ाने में ये जो साधु संत लोग हैं ना, साधु संत लोगों की बहुत ज्यादा भूमिका होती है। अब आजकल तो आपको पता है कि साधु संत राम रहीम टाइप का, आशाराम टाइप का, उन लोगों ने जरूर साधु संतों की छवि धूमिल कर दी है, लेकिन ये कहते हैं कि साधु संत भारतीय संस्कृति को आगे बढ़ाने का काम करते हैं, भारतीय ग्रंथों का प्रचार प्रसार करते हैं, जो पौराणिक व्यवस्थाएं थी, ठीक है, जिनसे आज लोग अनभिज्ञ है, वो साथियों लोगों को परिचय कराने का भी काम करते हैं। इस पुस्तक में आपने सन्यासी की दोहरी भूमिका की समीक्षा की और बताया कि सन्यास भूतकाल का अवशेष मात्र नहीं है, अपितु ये हिंदू धर्म का एक प्राणभूत तत्व है। मतलब हिंदू संस्कृति को आगे बढ़ाने में साधु संतों की जो भूमिका है वो बहुत ज्यादा सर्वोपरि मानी जाती है। फिर ध्यान रखना, जीएस घुरिये ने राजनीति समाजशास्त्र विषय पर एक किताब लिखी थी और साथियों जिसे हम भारत में सामाजिक तनाव, सोशल टेंशन इन इंडिया, ये प्रश्न पूछा भी गया था, सोशल टेंशन इन इंडिया। साथियों इनकी जो ये किताब थी ना, सोशल टेंशन इन इंडिया, इस किताब में इन्होंने हिंदू और मुसलमानों के संबंधों पर जोर दिया था, ठीक है। और इस किताब का प्रकाशन 1968 में हुआ था और यहाँ पर लिख भी रखा है कि हिंदू और मुस्लिम संस्कृति तथा इनके आपस के संबंध मध्यकाल से लेकर वर्तमान तक की समीक्षा की गई है। आपने हिंदू और मुसलमानों को दो ऐसा समूह माना है जिनमें आदान प्रदान की संभावनाएं लगभग न के बराबर है और दोनों संस्कृतियों में निरंतर संघर्ष होता रहता है। तो ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको क्या करना है मैं आपको बता दूं। प्रश्न एक तो ये बनकर तैयार होता है कि जनजातियों को पिछड़े हिंदू किसने कहा है? तो भाई साहब जनजातियों को पिछड़े हिंदू कहा है मिस्टर जी एस घुरिये ने। द शेड्यूल्ड ट्राइब किसकी पुस्तक थी? तो जी एस घुरिये साहब की द शेड्यूल्ड ट्राइब पुस्तक थी। जिसके बाद में जनजातियों का भारतीय समाज पर या भारतीय समाज के साथ एकीकरण पर जोर किसने दिया? तो वो भी जी एस घुरिये ने दिया। और आत्मसात की नीति का समर्थन कौन करते हैं? जनजातियों को लेकर आत्मसात की नीति का समर्थन करते हैं जी एस घुरिये। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप ऐसा मत समझना कि कोई नॉर्मल प्रश्न है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जिसके बाद में महादेव कॉलिंस, ये किसकी पुस्तक है? जी एस घुरिये साहब की है। द इंडियन साधुज किसकी पुस्तक है? जी एस घुरिये साहब की है। और सोशल टेंशन इन इंडिया किसकी पुस्तक है? जी एस घुरिये साहब की है। और हिंदू मुस्लिम संस्कृति के टकराव पर अध्ययन कौन करता है?
मिस्टर जी एस Ghurye साहब करता है। अब देखो साहब आगे बढ़ लेते हैं और जी एस Ghurye साहब की जो प्रमुख किताबें हैं ना, उनके बारे में भी हम चर्चा कर लेते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट किताब है साथियों, सबसे पहले नंबर की किताब निकल कर आती है caste and race in India, यानी जाति और प्रजाति। किसमें? भारत में। भारत में और जाति प्रजाति, ये 1932 में पब्लिश हुई थी। जिसके बाद में culture and society 1945, caste class and occupation 1961, cities and civilisation 1962, weather India 1974, Vedic India 1979, the Mahadev Collins 1963, the Indian sadhus 1964, the scheduled tribe 1963 और जिसके बाद में सोशल टेंशन इन इंडिया 1968। अब प्रश्न कैसा पूछा जाता है मैं बता दूं, किताबों का सन आपसे नहीं पूछा जाएगा, हाँ इनका ऑर्डर पूछा जा सकता है। जैसे मान लीजिए आपके चार ऑप्शन होते हैं, ये सबसे नंबर पे ए ऑप्शन दे दिया और इस ए ऑप्शन पे आपकी किताब दे दी caste and race in India, जिसके बाद में बी ऑप्शन दे दिया, इसमें किताब दे दी कल्चर एंड सोसाइटी, जिसके बाद में सी ऑप्शन दे दिया कास्ट क्लास एंड ऑक्यूपेशन, जिसके बाद में डी ऑप्शन दे दिया जिसमें दे दी आपकी किताब वैदिक इंडिया। अब आपसे ऐसा पूछा जा सकता है कि इनको आप क्रम के अनुसार सेट कीजिए, यानी कौन सी किताब है जिसका पब्लिकेशन सबसे पहले किया गया था या ऐसी कौन सी किताब है जिसका पब्लिकेशन सबसे बाद में किया गया था। तो आपसे क्रम जरूर पूछा जा सकता है, अदरवाइज ऐसा नहीं पूछा जाएगा कि ये जो कास्ट क्लास ऑक्यूपेशन है ये कब लिखी गई थी। और इसमें देखिए इंपॉर्टेंट कौन सी है, एक तो ये कास्ट क्लास ऑक्यूपेशन है ना, ये साथियों ऑल ईयर प्रीवियस जो प्रीवियस साल के पेपर है उनमें पूछा गया था। जिसके बाद में ये जो महादेव कॉलिन्स है, ये महादेव कॉलिन्स भी साथियों लास्ट ईयर पूछे गए हैं। और जिसके बाद में जो सोशल टेंशन है ये तो आरपीएससी लोक सेवा आयोग में पूछा गया है। और जिसके बाद में caste and race in India ये भी साथियों प्रीवियस ईयर में पूछा गया है। उम्मीद करता हूं कि आज की क्लास और कंसेप्ट अच्छे से समझ में आया होगा। एक बार रिमाइंडर कर दूं, रिमाइंडर जरूर देख के जाना। अगर रिमाइंडर नहीं देख के गए ना तो भाई साहब, जैसे हम भागवत गीता सुनते हैं और फिर लास्ट में जो प्रसादी मिलती है ना, प्रसादी के बिना पूरा भागवत गीता अधूरा है, उसी प्रकार रिमाइंडर के बिना भी पूरी क्लास अधूरी है। आज हमने जी एस Ghurye को पढ़ा। सबसे पहले इनका जन्म अठारह सौ तिरानवे में हुआ, मृत्यु उन्नीस सौ तिरासी में हो गई। इनका जन्म महाराष्ट्र के मालवन गांव के ब्राह्मण परिवार में हुआ। देखिए 1924 में इन्हें सबसे पहले एचओडी बना दिया गया। क्यों? क्योंकि 1919 में अलग विभाग बना था जिसके एचओडी पैट्रिक गिडिंस थे। जिसके बाद में मांग उठने लगी कि क्यों ना भारत के व्यक्ति को यह कार्यभार सौंपा गए सौंपा जाए, और फाइनली 1924 को इन्हें एचओडी बना दिया। भारतीय समाजशास्त्र का पिता तो Ghurye है, मैं फिर कहूंगा भारतीय समाजशास्त्र का पिता तो Ghurye है और भारत में समाजशास्त्र का पिता पैट्रिक गिडिंस है। इंडियन सोशियोलॉजिकल सोसाइटी की स्थापना उन्नीस सौ बावन में हुई थी बंबई में, जिसके भी ये हेड थे।
और इंडियन सोशलॉजिकल सोसाइटी के द्वारा एक बुलेटिन चलती थी जिसका नाम सोशलॉजिकल बुलेटिन है, उसके भी ये प्रधान संपादक थे। और साथियों ये इंडोलॉजी प्रोस्पेक्ट का क्या करते हैं, समर्थन करते हैं। और इनकी नीति थी यानी इनका प्रस्पेक्ट था वो कौन सा था, प्रसारवादी था। और ये भी बनता है कि ऐसा कौन सा समाजशास्त्री है जो क्या, क्यों, कैसे इत्यादि प्रश्नों की क्या करता है, विवेचना करता है। मतलब इनके दिमाग में हमेशा क्या, क्यों, कैसे का ही मामला चलता रहता था। जिसके बाद में ये नीचे लिखे हैं ना, इनको आप एक कागज में लिख लेना, दीवार पे चिपका देना और याद कर लेना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर जिसके बाद में जाति की उत्पत्ति का प्रजातीय सिद्धांत के समर्थन करते हैं, शारीरिक विशेषताओं के आधार पर छह भागों में बांटते हैं। सबसे पहले इंडो आर्यन, फिर तीन तीन द्रविड़ हो गए, पूर्व द्रविड़, पश्चिम द्रविड़ और साधारण द्रविड़, जिसके बाद मुंडा और मंगोलियन। ठीक है, ये कहते हैं कि जाति प्रणाली इंडो आर्यन संस्कृति के ब्राह्मणों का शिशु है, जिसका पालन पोषण कहाँ हुआ था, गंगा के मैदान पर हुआ था। जाति की छह विशेषता बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई साहब। राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में पूछा था कि जाति से समाज का खंडात्मक विभाजन होता है, हिरार्की पाई जाती है, खान पान संबंधी प्रतिबंध होता है, धार्मिक निरोगिता एवं विशेषाधिकार होता है, व्यवसाय के स्वतंत्र चुनाव का भी अभाव पाया जाता है और अंतरजातीय विवाह भी पाबंद होते हैं। फिर जिसके बाद में द शेड्यूल्ड ट्राइब इनकी पुस्तक है, जनजाति को पिछड़े हिंदू कहा है, एकीकरण नीति का समर्थन करते हैं और आत्मसात नीति का प्रस्ताव भी रखते हैं। द महादेव कॉलिन्स इसकी प्रमुख किताब है, द इंडियन साधुज भी इनकी किताब है, जिसमें साधु संतों की दोहरी भूमिका का क्या किया है, जिक्र किया है। ये कहते हैं कि साधु संत ना केवल भक्ति और भजन की भावना करते हैं, बल्कि भारतीय संस्कृति को आगे बढ़ाने का भी काम करते हैं। सोशल टेंशन इन इंडिया ये भी इनकी प्रमुख किताब मानी जाती है और ये इनकी कुछ प्रमुख किताब है। सबसे पहले caste and race in India 1932, culture and society 1945, caste class and occupation 1961, cities and civilisation 1962, weather India 1974, Vedic India 1979, जिसके बाद में the Mahadev Collins 1963, the Indian Sadhus 1964, the scheduled tribe 1963 और सोशल टेंशन इंडिया 1968। साथियों उम्मीद करता हूं क्लास और कंसेप्ट बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। देखिए संपूर्ण भारतवर्ष में यह सुनकर आपको बहुत ज़्यादा खुशी मिलेगी कि संपूर्ण भारत में सबसे तेजी से चैनल अगर कोई समाजशास्त्र का बढ़ाए तो वो हमारा चैनल है। क्यों? क्योंकि मात्र इतने कम वीडियो, आज आप देख सकते हो चैनल पर बहुत कम वीडियो हैं और लगभग पंद्रह हजार से ज्यादा सब्सक्राइबर हो चुके हो चुके हैं। ये सब आपके प्यार प्रेम लगन का नतीजा है जो आपने विश्वास किया है। ध्यान रखना मेरे पास यहाँ पर कोई तड़क भड़क कोई अट्रैक्शन नहीं मिलेगा, ठीक है ना, कोई इंटरेक्टिव पैनल ना कोई डिजिटल बोर्ड मिलेगा, लेकिन कंटेंट मिलेगा ना, वो साथियों कंटेंट प्योर गोल्ड मिलेगा, 28 कैरेट सोना मिलेगा, कंटेंट में कोई कमी नहीं आ सकती। और एक एडिशनल इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं, यूपी पीजीटी की क्लास चला रखी है, नेट के फर्स्ट पेपर की भी क्लास हम स्टार्ट करेंगे। देखिए अगर आप गंभीर विद्यार्थी हैं, नेट के फर्स्ट पेपर और यूपी pgt sociology की क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये मोबाइल नंबर है छियासी नौ सौ पंद्रह सात सौ दस, यहाँ पर आप कॉल कर लेना। केवल अगर गंभीर विद्यार्थी हैं, ठीक है, और पढ़ने में मन लगता है तो फोन करना, अदरवाइज फालतू गाल बजाई में कोई मतलब नहीं है। क्यों? क्योंकि मेरे साथ कोई भी जुड़ता है ना, मैं साथियों अपना हंड्रेड परसेंट डेडिकेशन देता हूं। मैं जिस भाव के साथ, उद्देश्य के साथ, लगन और मेहनत के साथ पढ़ाता हूं, वही मेहनत, भाव, लगन और उद्देश्य भी आपके साथ होना चाहिए। बाकी चैनल को जरूर आप सब्सक्राइब कर लेना। शायद मैं पहली बार इस चैनल पर यह बात कह रहा हूं कि चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वो इसलिए कह रहा हूं कि मैं अपने वीडियोज पर कोई ऐड वैड नहीं लगाता। आप देखते हो मेरे चैनल पर कोई ऐड ही नहीं आता है। मुझे इस चैनल से पैसे नहीं कमाने, क्योंकि पता चला कि कोई बहुत अच्छे ज्ञान की क्लास चल रही है और बीच में कंडोम का ऐड आ गया तो हमारा दिमाग है ना जो डिस्टर्ब हो जाएगा, ठीक है। और आजकल तो अभद्र और अश्लील ऐड आने लग गए, तो मैंने ऐड लगाना भी बंद कर दिया। मेरे पैसे कमाने का कोई उद्देश्य नहीं है, मैंने इस चैनल पर कभी ऐड ही नहीं लगाए, ठीक है। मैं ये चाहता हूं कि मैं जो पढ़ाऊं वो कंसंट्रेट होकर, मतलब एकाग्र होकर वही कंटेंट विद्यार्थियों के पास जाना चाहिए। और सब्सक्राइबर इसलिए करना है कि मान लीजिए आपको पता चले आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो वैसे वो क्या होगा, सजेशन में आएगा, तब वीडियो पहुंचेगा आप तक। अगर सब्सक्राइब कर रखा है तो मैं तुरंत यहां पर कोई भी कंटेंट डालूंगा तो वह आपके पास चला जाएगा, ठीक है। बाकी शुभकामनाएं हैं मेरी साथ, मेरी आपके साथ, और मां शारदा आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी करे। Thank you.